दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह Dhoni को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, महेंद्र सिंह Dhoni को भारतीय टीम का कोच बनाने के लिए महिला खिलाड़ियों ने दिया अजीबोगरीब बयान। जी हां दोस्तों, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में मिली हार के बाद भारतीय टीम के नए कोच की नियुक्ति करने के लिए महिला खिलाड़ियों ने एक ऐसा बयान दिया है जिसको सुनकर आपको भी अपने कानों पर यकीन कर पाना मुश्किल होगा। तो आखिरकार महिला खिलाड़ियों ने Dhoni को भारतीय टीम का कोच बनाने पर क्या बयान दिया, ये तो हम आपको बताएंगे ही, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, महेंद्र सिंह Dhoni और रोहित शर्मा में कौन खतरनाक खिलाड़ी है? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में भारतीय टीम को काफी बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा है, जिसके बाद भारतीय टीम की जमकर आलोचना हो रही है। इस बीच भारतीय टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ को भी काफी ज्यादा निशाने पर लिया जा रहा है, क्योंकि राहुल द्रविड़ ने काफी ज्यादा खराब मास्टर प्लान के तहत भारतीय टीम को इंग्लैंड के मैदान पर फाइनल मुकाबले में उतारा था और ऐसे में अब महेंद्र सिंह Dhoni को हेड कोच बनाने की अटकलें एक बार फिर से काफी ज्यादा तेज हो चुकी हैं और अब इसके समर्थन में भारतीय महिला खिलाड़ी भी सामने आ चुकी हैं और उन्होंने एमएस Dhoni को लेकर बड़ा बयान दिया, जिसमें झूलन गोस्वामी ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम को अब बड़े बदलाव की आवश्यकता पड़ गई है, क्योंकि लगातार एक ही रणनीति के अनुसार हमने कई बार प्रयास किया, लेकिन हम आईसीसी टूर्नामेंट को अपने नाम नहीं कर पाए हैं। और ऐसे में अब भारतीय टीम के अंदर भारतीय खिलाड़ियों के साथ टीम मैनेजमेंट में भी काफी बड़ा फेरबदल होना चाहिए, जिसके पक्ष में मैं अभी से हूं। इसके अलावा उन्होंने आगे कहा कि बड़े टूर्नामेंट के अंदर एमएस Dhoni क्या कुछ कर सकते हैं, इसके बारे में हमें बताने की जरूरत नहीं है। मुझे मालूम है एमएस Dhoni को अगर भारतीय टीम में शामिल किया जाए तो भारतीय टीम की दशा ही बदल जाएगी। तो वहीं मिताली राज ने कहा कि भारतीय टीम को अब बड़े बदलाव करने की जरूरत पड़ गई है, क्योंकि भारतीय टीम की तरफ से लगातार खराब प्रदर्शन पिछले 10 सालों से टूर्नामेंट के दौरान देखने को मिला है और ऐसे में अब भारतीय टीम के खिलाड़ियों के साथ टीम मैनेजमेंट में भी बड़ा बदलाव कर लेना चाहिए। मेरे अनुसार तो भारतीय टीम के कोच को बदल देना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के कोच राहुल द्रविड़ को अगर बाहर कर दिया जाए और उनकी जगह पर एमएस Dhoni को शामिल कर लिया जाए तो भारतीय टीम के अंदर काफी बड़े बदलाव होने लाजमी है और ऐसे में मेरा मानना है कि Dhoni को टीम का कोच बनाया जाए। तो वहीं स्मृति मंधाना ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम के अंदर बड़े बदलाव करने पड़ेंगे, क्योंकि भारतीय टीम लगातार खराब प्रदर्शन करते हुए दिखाई दे रही है और भारतीय टीम को अगर किसी टूर्नामेंट में जीत चाहिए तो बड़े बदलाव करके टीम को नए तरीके से बनाना पड़ेगा, जिसके लिए भारतीय टीम के खिलाड़ियों के साथ भारतीय टीम मैनेजमेंट में बदलाव करना पड़ेगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के लिए एमएस Dhoni को अगर कोच बना दिया जाए तो भारतीय टीम की रणनीति बदल जाएगी और कुछ दिनों के बाद सफलता मिलने लगेगी और भारतीय टीम को टूर्नामेंट जीतने में काफी ज्यादा आसानी होगी। वैसे आपको क्या लगता है, एमएस Dhoni को भारतीय टीम का कोच बना देना चाहिए या नहीं? कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।